नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mr Autohub की एक और फ्रेश वीडियो में। तो भाई आज मैं आ गया हूँ आपके लिए निसान के शोरूम में लेके निसान का सेकंड बेस वेरिएंट, ये है magnite का XL वेरिएंट। तो देख सकते हैं भाई कितने ही प्रॉमिसिंग features आपको इसमें मिल जाते हैं एंड क्यों एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट हो जाता है अपने कुछ features के साथ। मतलब जो आपको बेस वेरिएंट मिलते हैं वो तो मिलते ही हैं, प्लस XL में और क्या कुछ एड ऑन करा जाता है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्यों ये कार आपके लिए एक मिड वेरिएंट के साथ बहुत अच्छा पैकेज लेके आती है एंड क्या features में हमें एंड क्या features हमें इसमें मिलते हैं एंड क्यों ये कार अपने सेगमेंट में राज कर रही है। तो चलिए हम लोग डिटेल में कार कार के बारे में बात करते हैं एंड बताते हैं आपको क्या कुछ हमें इसमें मिलने वाला है।
सो फ्रंट प्रोफाइल से अगर आप लोग देखेंगे तो भाई कार बहुत ही मशहूर लगती है अपने सेगमेंट में। इसमें आपको जो हेडलाइट सेटअप मिलता है वो हेलोजन बेस मिलता है एंड इसी में ही आपका इंडिकेटर प्लेसमेंट एंड पार्किंग लाइट की भी प्लेसमेंट करी गई है। क्रोम की फिनिश आपको हेडलाइट में मिल जाएगी। नीचे आप देख सकते हैं डीआरएल नहीं मिलती, मगर लॉन्ग स्टेप आपको उसी फॉर्म में प्रोवाइड कर दी गई है। इस वेरिएंट में आपको कोई भी फॉग लैंप्स नहीं मिलती, मगर नीचे स्किड प्लेट आपको सिल्वर कलर की प्रोवाइड कर दी जाती है। ग्रिल देख सकते हैं जो कि काफ़ी मैसिव है एंड इसमें भी क्रोम कवर अच्छे से करा गया है। भाई कार के लुक शानदार लगते हैं फ्रंट से एंड काफ़ी एग्रेसिव भी प्रोवाइड करता है। बोनेट में भी काफ़ी अच्छी लाइनिंग दी गई जो कि कार के लुक्स को एनहांस कर देता है। अगर साइड प्रोफाइल से आप अभी लुक देखते हैं तो भाई कार काफ़ी मस्कुलर लगती है अपने सेगमेंट में। ब्लैक कलर की क्लैडिंग आपको इसमें देखने को मिल जाएगी जो कि ओवरऑल कार में रन होती है, जो कि इसको एक प्रॉपर एसयूवी वाला लुक एंड क्रॉसओवर लुक देती है। यहाँ पे magnite की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। एंड अगर बात करते हैं कुछ नीचे के टायर सेक्शन की, तो इसमें आपको one ninety five by sixty R sixteen inches का डायमंड कट अलॉयज नहीं मिलता है, केवल स्टील नहीं मिलता है, जिसमें आपको व्हील कवर भी ब्लैक कलर में प्रोवाइड करे गए हैं। ओवारियम आपको इसमें मिलते हैं ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ। आप देख सकते हैं भाई कितने बेहतरीन लगते हैं, जिसमें टर्न इंडिकेटर भी आपको इसमें प्रोवाइड करा गया है। भाई ये है इसका second base variant. Body colour से आपको इसमें डोर हैंडल्स मिल जाएंगे। एंड फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात कर लीजिए तो ये आपको मिलती है इसमें फोर्टी लीटर्स की। बाकी भाई लुक्स आप देख रहे हैं कार के कितनी स्टनिंग लगते हैं। बैक प्रोफाइल से भाई कार बिल्कुल टॉप मॉडल वाली फील ही देने वाली है। टेल लाइट का सेटअप आपको मिलता है इसमें हेलोजन बेस्ड एंड सेंटर में आपको देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाते हैं निसान की बैजिंग, नीचे magnite की बैजिंग एंड आपको यहाँ पे रियर वाइपर, वॉशर, डिफॉगर सब कुछ प्रोवाइड करा गया है। ऊपर में स्पॉइलर भी मिल जाता है, high mounted stop lamp and antenna आपको ऊपर प्रोवाइड करा गया है। सिल्वर कलर की रूफ रेल्स भी इसमें मिल जाती हैं जो कि लुक्स को भाई चार चांद लगा देती है। बेस मॉडल से आपको इसमें रूफ रेल्स प्रोवाइड हो जाती हैं। बम्पर में देखते हैं तो भाई काफ़ी शानदार बम्पर इसमें मिल जाता है, जिसमें आपको चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, ब्लैक कलर की स्किड प्लेट मिल जाती है एंड ब्लैक एंड सिल्वर के कॉम्बिनेशन में बम्पर बहुत ही अच्छा लगता है। ओपन करते हैं इसका बूट एंड दिखाते हैं कि हमें इसमें कितनी बूट स्पेस मिलने वाली है। तो भाई इसमें आपको कोई भी पार्सल ट्रे तो नहीं मिलती है, मगर इसमें आपको साढ़े तीन सौ प्लस का बूट स्पेस मिल जाने वाला है। अगर मैं बात करूँ इसके, इसके कुछ स्टेपनी व्हील की, तो इसमें आपको टेम्प्रेरी स्टेपनी व्हील दिया जाता है, जिसका सेक्शन है one eighty five by sixty five R fifteen inches का, जिसको आपकी स्पीड लिमिट रहती है एट्टी किलोमीटर्स पर आवर की। देख सकते हैं भाई रेड स्टील रिम आपको प्रोवाइड करा जाता है। बूट को बंद करते हैं। अब चलते हैं कुछ हम लोग साइड प्रोफाइल से दिखाते हैं भाई कार के इंटीरियर में हमें क्या कुछ मिलने वाला है एंड क्यों ये कार इतनी फीचरिस्ट रहने वाली है सेकंड बेस मॉडल होने के साथ ही। तो अभी आप कुछ देख सकते हैं भाई यहाँ पे आपको ओपन करते हैं इसका बोनेट एंड चलते हैं हम लोग फ्रंट में एंड दिखाते हैं भाई हमें इसमें कितना, पहले इंजन स्पेक्स देख लेते हैं, फिर हम लोग इंटीरियर के बाद में बात करने वाले हैं। तो भाई इसमें आपको मिलता है एक लीटर का पेट्रोल इंजन एंड एंड आपको इसमें टर्बो चार्ज इंजन का भी ऑप्शन मिल जाता है। जो ये इंजन है ये प्रोड्यूस करता है sixty three B H P की पावर एंड एटी थ्री एन का टॉर्क। बाकी आप ऊपर में इंसुलेशन देख सकते हैं तो ये काफ़ी अच्छा रहता है एंड ये आपको फोर स्टार रेटिंग के साथ प्रोवाइड हो जाती है एंड आपको माइलेज भी काफ़ी अच्छा निकाल के दे ही देती है अपने सेगमेंट में। सो, अगर हम लोग बात कर लें कुछ कार की की तो कुछ ऐसी की मिल जाती है जिसमें लॉक अनलॉक के केवल दो बटन मिलते हैं। अब चलते हैं कार के इंटीरियर में दिखाते हैं कि हमें इसमें क्या कुछ मिलने वाला है। सेंट्रल लॉकिंग तो भाई आपको मिलती है, कीलेस एंट्री नहीं मिलती है। तो कुछ ये डोर डोर का लुक आप देख सकते हैं जो कि ब्लैक एंड बेस के कॉम्बिनेशन में मिलता है। यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच यूज़ करा गया है बेस मॉडल से ही। All four power window controls, O को एडजस्ट करने के लिए बटन्स एंड फोल्ड करने के लिए भी बटन्स प्रोवाइड करा गया है। सिल्वर में आपको डोर लॉक ओपनर मिल जाएगा, नीचे बॉटल होल्डर स्पेस एंड यहाँ पे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाने वाली है। अगर बात करूँ मैं कुछ इसकी सीट की तो यहाँ पे आपको कोई भी हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं दिया गया है, सिंपल से आपको नॉर्मल सीट से प्रोवाइड करी जाती हैं। तो भाई बैठते हैं कार के अंदर एंड दिखाते हैं आराम से आपको विस्तार में क्या कुछ हमें इसमें मिलने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कुछ इसके स्टीयरिंग व्हील की, जो कि आपको नॉर्मल देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स प्रोवाइड कर दिए गए हैं। सेकेंड बेस वेरिएंट से तो भाई मैं ये कहूँगा कि भाई कार में काफ़ी कुछ अच्छे से बेस मॉडल से दे, दे दिया गया है, जो कि भाई और भी कार कंपनीज प्रोवाइड नहीं करती है, मगर भाई निसान आपको काफ़ी कुछ प्रोवाइड करता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको फुल्ली फुल्ली डिजिटल में प्रोवाइड हो जाता है, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं। भाई काफ़ी अच्छे features आपको निसान में मिल रहे हैं, जो कि छः लाख की गाड़ी रहती है ये, उसके हिसाब से भाई features काफ़ी रिच इसमें होने वाले हैं। इसमें आपको आरपीएम एंड इस साइड में आपको सारी इंजन चेकलाइट्स एंड बीच में आपको स्पीडोमीटर प्रोवाइड कर दिया जाता है, जिसमें ट्रिप ए ट्रिप बी हो जाता है। सिल्वर लाइनिंग भी आपको स्टीयरिंग व्हील पे देखने को मिल जाएगी, कोई भी फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील इसमें नहीं आता है। एंड स्टीयरिंग व्हील पे आपको माउंटेड कंट्रोल भी आप देख सकते हैं, जिससे आप सब कुछ मैनेज कर सकते हैं। राइट साइड में आपको कॉलिंग का भी ऑप्शन प्रोवाइड कर दिए जाते हैं, जिससे आप फ़ोन फ़ोन प्रोजेक्शन भी कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ अब इसके स्टीयरिंग व्हील की कि आपको टिल्ट मिलता है फिर टेलीस्कोपिक, तो ये केवल आपको टिल्ट ही मिलता है, कोई भी टेलीस्कोपिक फंक्शन इसमें यूज़ नहीं करा गया है। यहाँ पे आपको मिल जाता है ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन, हेडलाइट को एडजस्ट करने का बटन एंड ट्रैक्शन कंट्रोल अब अब आपको बेस मॉडल से ही मिलना शुरू हो जाता है। तो अभी आप इसका देख रहे हैं टू डेन का म्यूजिक सिस्टम, भाई साहब इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। एंड नीचे आप यहाँ देख सकते हैं तो आपको फुल्ली ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है। बेस मॉडल से ये एक अपर मॉडल है सेकंड बेस, जिसमें आपको ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है। आईआरवीएम आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, कोई भी ऑटो डिमिंग फंक्शन नहीं प्रोवाइड करा गया है। सनवाइजर आपको ड्राइवर साइड नॉर्मल सा मिलता है। लैम्प्स आपको मिल जाती है हैलोजन बेस्ड, देख सकते हैं आपको तीन बटन यहाँ प्रोवाइड करी गई हैं, जिससे आप लैम्प को एक्सेस कर सकते हैं। एंड वहीं ऊपर में आपको माइक की प्लेसमेंट मिल जाएगी। एंड सनवाइजर की बात कर ली जाए को पैसेंजर साइड, तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर प्रोवाइड कर दिया जाता है। बाकी भाई एसी वेंट्स जो कार के हैं भाई बहुत ही खूबसूरत लगते हैं देखने में।
ग्लव बॉक्स आपको इस कार में बहुत ही डीप मिलता है। आप देख सकते हैं भाई कितना ही लार्ज अमाउंट का आपको इसमें स्पेस भर भर के मिल जाने वाला है। और भी स्पेस की बात करें तो यहाँ पे थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस, यहाँ पे स्टोरेज स्पेस एंड 12 वोल्ट का पावर सॉकेट भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है, जिससे आप अच्छी खासी चार्जिंग कर सकते हैं 12 वोल्ट वाले सॉकेट से। गियर नॉब आप देख सकते हैं जिसमें आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश का यूज़ करा गया है, दो कप होल्डर की स्पेस एंड पीछे भी यहाँ पे थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस प्रोवाइड कर दी गई है। तो भाई ये हो गया हमारा कुछ इंटीरियर का लुक। अब चलते हैं सेकंड रो में, दिखाते हैं कि हमें उसमें कितनी स्पेस मिलने वाली है। तो आ गया हूँ मैं कुछ सेकंड रो के लिए। ओपन करते हैं इसका डोर एंड दिखाते हैं पहले हमें डोर कैसा मिलने वाला है। तो सबसे पहले आप सेम डोर क्वालिटी मिल जाती है पावर विंडो कंट्रोल के साथ, स्पीकर की प्लेसमेंट, सॉफ्ट टच के यूज़, सिल्वर में आपको डोर, डोर लॉक ओपनर मिल जाएगा, नीचे बॉटल स्पेस मिल जाएगी एंड यहाँ पे सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। अगर सीट्स की बात कर लीजिए तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं काफ़ी अच्छी कुशनिंग के साथ आपको यहाँ पे सीट प्रोवाइड कर दी गई है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी आपको इसमें मिल जाते हैं, दो मिलते हैं, थर्ड पैसेंजर के लिए कोई भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलता है एंड ना ही कोई सेंटर आर्मरेस्ट इसमें प्रोवाइड करा गया है। अगर मैं बैठ के स्पेस की बात बताऊं तो यहाँ पे हमें अच्छा खासा लेग रूम मिल रहा है, थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। ऊपर में आपको सेंटर में आपको, अ, लैम्प मिल जाती है जो कि हैलोजन बेस्ड ही प्रोवाइड करी गई है। बाकी लुक आप देख सकते हैं डैशबोर्ड का सेकंड रो से कितना ही बेहतरीन हमें आता है ब्लैक एंड बेस के कॉम्बिनेशन में। अगर मैं कंफर्ट की बात करूँ भाई कार में कंफर्ट अच्छा खासा मिलता है एंड जो ग्रैब हैंडल है ये भी आपको सॉफ्ट के साथ मिल जाता है सेकंड बेस वेरिएंट से। तो भाई काफ़ी कुछ अच्छा निसान प्रोवाइड करता है, फीचर इस कार इसलिए बन जाती है अपने सेगमेंट में। अब चलिए मैं बताता हूँ कि आपको ये कार क्यों परचेस करनी चाहिए एंड क्या रीजंस रहते हैं इसको परचेस करने के लिए।
तो ये था वीडियो हमारा magnite के XL वेरिएंट को लेके, आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। सो अगर आप इस गाड़ी को पिक करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगे, आप शोरूम विजिट कर सकते हैं अगर आप Lucknow से हैं तो। सो, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए एंड बने रहिए हमारे साथ और भी ऐसा कंटेंट देखने के लिए। धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए।